नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के panchang की। आज दिनांक है 27 जून सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। आषाढ़ मास है, शुक्ल पक्ष है, ग्रीष्म ऋतु है, तिथि आज की नवमी है और आज का वार है मंगलवार। आज भड़ला नवमी है। भड़ला नवमी, भड़ली नवमी यानी राजस्थानी में इसे भड़लिया नवमी कहते हैं। ये अपने आप में बहुत ही सिद्ध और अबूझ मुहूर्त हुआ करता है। विवाह के लिए, वाहन लेने के लिए, व्यापार आरंभ करने के लिए बहुत ही शुभ दिन है। आज के नक्षत्र की बात करें तो हस्त नक्षत्र दोपहर बाद दो बजकर तैंतालीस मिनट तक है। आगे चित्रा नक्षत्र पूरे दिन और पूरे रात रहेगा। योग परिघ है। योग की दृष्टि से आज का दिन मिले जुले प्रभाव वाला है। करण बालव है, दोपहर बाद दो बज के इकतालीस मिनट तक, आगे कौलव करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पांच बज के पच्चीस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के बाईस मिनट का है। आज का राहु काल दोपहर तीन से साढ़े चार बजे के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा क्योंकि इसमें कोई शुभ कार्य नहीं करते हैं और लंबी यात्रा पे इसमें नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज ग्यारह बज के छप्पन मिनट से बारह बज के इक्यावन मिनट दोपहर में है और दिन में दो बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे। इन्हें ध्यान से समझिएगा और सूझबूझ से टाल दीजिएगा। ये है सुबह आठ बज के बारह मिनट और सुबह नौ बज के आठ मिनट। आज का दिशा शूल दर्शकों उत्तर दिशा में है, तो पहली कोशिश तो ये करें कि उत्तर दिशा की यात्रा को टाल दें, लेकिन जाना बहुत जरूरी हो, अनिवार्य यात्रा हो तो इसका परिहार करके निकलें। परिहार बहुत ही सरल है, थोड़ा सा आपको गुड़ खाना है उत्तर दिशा की ओर मुख करके और पांच कदम पीछे चलना है। और जब ये सारी प्रोसेस करें, ये प्रक्रिया आप करें, इस दौरान भगवान श्री राम या अपने अपने इष्ट का हृदय में ध्यान करें, उनसे प्रार्थना करें कि दिशा शूल की तरफ मैं जा रहा हूं, मेरी रक्षा करें और जिस कार्य से जा रहा हूं वो कार्य सिद्ध करें। ऐसा करेंगे निश्चित रूप से आपके साथ सब कुछ अच्छा होगा, दिशाशूल आपको बिल्कुल नहीं लगेगा। आज का शुभ समय दर्शकों यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह नौ बजे से लेकर दोपहर दो बजे तक। ये वो समय काल होता है जो बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज्यादा शुभ योग कारक होता है। तो जब अच्छे एफर्ट्स करने हो, अच्छी कोशिश आप करें तो इस समय का ध्यान रखते हुए कीजिएगा ताकि सफलता के चांसेस ज्यादा रहे। आज की चंद्र राशि दर्शकों कन्या है, जिससे आज का ये दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वालों को दूर जाकर बसने या व्यापार करने के विचार आएंगे और वृष राशि वालों को शिक्षा के क्षेत्र में नया कुछ सीखने का या नए स्किल सीखने की, आगे बढ़ने की प्रेरणा मिलेगी। मिथुन राशि वाले रहेंगे परेशान, घर में भी और ऑफिस में भी किसी की कोई बात चुभ सकती है। और कर्क राशि वाले किसी विद्वान व्यक्ति से जीवन की गहरी सीख सीख पाएंगे और सिंह राशि वालों को संतुलित बातचीत और अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स की वैल्यू समझ में आ जाएगी।
कन्या राशि वाले आज आमोद प्रमोद घूमने फिरने में समय बिताएंगे और तुला राशि वालों को व्यापार में घाटा होने की रहेगी संभावना है, तो सोच समझ के कोई इन्वेस्टमेंट करें। वृश्चिक राशि वाले किसी अम्यूजमेंट पार्क या वाटर पार्क जाने की प्लानिंग करेंगे अपने दोस्तों के साथ। और धनु राशि वालों को कार्यालय में उनकी वर्किंग स्किल्स और टाइम मैनेजमेंट के लिए मिलेगी प्रशंसा। और मकर राशि वालों को भाग्य के साथ, भाग्य का साथ मिलेगा और आगे बढ़ने की मिलेगी प्रेरणा। कुंभ राशि वाले ध्यान रखें कि आज कोई कानूनी समस्या आपको सामने से ना मिल जाए जिसमें आप फंस सकते हैं। और मीन राशि वालों को अपने जीवन साथी से वैचारिक मतभेद संभव है, तो कोशिश कीजिएगा धैर्यपूर्वक ऐसी स्थिति को आप टाल दें। अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि को, प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशेष उपायों को जो जीवन को सुगम, सुरक्षित, सुंदर और सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, एक बहुत ही सुंदर सूक्ति हमारे शास्त्रों में मिलती है जो कि इस प्रकार है कि दुर्लभम त्रयमेवेतत् देवानुग्रह हेतुकम मनुष्यत्व मुमुक्षत्व महापुरुष संश्रय। ये छोटी सी बात है लेकिन इसका अर्थ बहुत गहरा है। इसका अर्थ है कि मनुष्य जन्म, मुक्ति यानी मोक्ष की इच्छा और महापुरुषों का, साधु संतों का सत्संग, ये तीनों चीजें भगवान की कृपा पर निर्भर करती है। मनुष्य जन्म मिलना बहुत ही दुर्लभ होता है। शास्त्र इसे देवताओं के लिए भी अति दुर्लभ बताते हैं क्योंकि ये कर्म योनि है जिसमें उत्पन्न होकर जीव अपने कर्म सुधार कर, साधना करके उच्चतम अवस्था प्राप्त कर सकता है, मुक्त हो सकता है। लेकिन ये मनुष्य जन्म और फिर मोक्ष की कामना यानी भोग विलास में, सुख दुख में, राग द्वेष में फंसे रहने की स्थिति से निकलने का मार्ग, ये भगवान की कृपा पे निर्भर है। और ये जो भाव है, ये साधना, ये आध्यात्मिकता, ये आती है ईश्वर कृपा से, साधु संतों के सत्संग से आती है, साधुजन के सत्संग। और बिना हरि कृपा के आपको कभी साधुजन मिलेंगे भी नहीं, क्योंकि शास्त्र ये भी कहता है कि बिनु हरि कृपा मिले ही नहीं संता। तो ये सत्संग और साधुजनों की जो कृपा है ये आपको मिलेगी भगवान की इच्छा से। इसलिए अपने मन को, अपनी बुद्धि को प्रतिपल भगवान में लगाए रखें, नाम जप चलता रहे, ध्यान चलता रहे, तो धीरे धीरे मोक्ष की यानी मुमुक्षत्व भी हो जाएगा, आपकी इच्छा जागेगी, सत्संग भी होने लगेगा, तो मार्ग भी आपको मिल जाएगा। ये था आज की ज्ञान चर्चा का सार। अब करते हैं बात उन विशिष्ट उपायों पर जो बहुत ही जल्दी आपकी समस्याओं के समाधान भी कर देते हैं और जिन्हें करके आप असफलता को, अड़चनों को अपने जीवन में बहुत पीछे छोड़ते हुए सफलता की ओर बहुत तेज गति से, दृढ़ता से, कॉन्फिडेंस से अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिनका जन्मदिन है, आप लोग आज हनुमान जी को लाल ध्वजा, लाल लंगोट और पान के साथ लड्डू अर्पित करें और उनके नाम से अपने घर में बना हुआ कुछ मिष्टान बच्चों में बांटें। निर्धन बच्चे हों, जरूरतमंद, उनमें बांटें। सवा किलो मसूर की दाल भगवान शिव जी पर अर्पित करें। साथ ही साथ रात्रि में लगभग सवा आठ बजे बाद में पांच किलो गुड़ थोड़ा थोड़ा करके गौ माता को और श्वानों को खिला दें। तो आने वाला ये जो पूरा वर्ष है बहुत ही सुंदर बीतेगा, योगकारक बीतेगा। ईश्वर की कृपा आपको निरंतर लगातार अनुभव होती रहेगी।
ऐसे ही दर्शकों, आप बहुत दिनों से अगर परेशान चले आ रहे हैं, ग्रह बाधा बनी हुई है या शत्रु बाधा या फिर घर की वास्तु बहुत ज्यादा खराब है, किसी भी प्रकार का संकट जो आपके कार्यों को, आपके कैरियर को, आपके व्यापार को एक खतरा बन के परेशान कर रहा है, उन सब समस्याओं का एक सटीक समाधान है कि श्री हनुमान जी की शरण ले ली जाए। इसके लिए आज का दिन मंगलवार, शुक्ल पक्ष, नवमी तिथि बहुत ही सटीक होता है। करना बस इतना है कि एक दक्षिणमुखी हनुमान जी का मंदिर आसपास खोज लीजिए। फिर सबसे पहले हनुमान जी के निमित्त लाल वस्त्र, लाल ध्वजा, खड़ाऊ, लंगोट, यज्ञोपवीत, पान, घी, सिंदूर, दो लड्डू, दो लौंग, एक जायफल, ये सारी वस्तुएं वहां जाके अर्पित कीजिए और हनुमान जी से अपने संकटों के नाश के लिए आर्त भाव से प्रार्थना कीजिए। और फिर चार माला सीताराम की कीजिए, यानी सीताराम सीताराम इस प्रकार से चार माला कीजिए और उसका जो फल है वो हनुमान जी को समर्पित कर दीजिए कि हे प्रभु, इन सीताराम नाम जप का फल आपको समर्पित। फिर इस विशिष्ट मंत्र की ग्यारह माला का जाप वहां मंदिर में बैठ के कीजिए। प्रत्येक माला के जाप के बाद में एक बार साष्टांग दंडवत आपको होना है और फिर पुनः आपको जाप करना है। मंत्र ध्यान से समझिएगा, मंत्र इस प्रकार है, बहुत ही विशिष्ट मंत्र है। मंत्र है त्वमस्मिन् कार्य निर्वाहे प्रमाणम हरिसत्तम तस्य चिंतयतो यत्नो दुःक्षय करो भवेत। मंत्र फिर से समझते हैं, त्वमस्मिन् कार्य निर्वाहे प्रमाणम हरिसत्तम तस्य चिंतयतो यत्नो दुःक्षय करो भवेत। दर्शकों, आज ही से पहले ही दिन से आपको संकटों से मुक्ति मिलना शुरू हो जाएगी, इसमें कोई भी संदेह नहीं है। आप करके देखिए, चमत्कार होंगे। ऐसे दर्शकों, जिन लोगों के मंगल की पीड़ा जन्म पत्रिका में बहुत ज्यादा समस्या उत्पन्न कर रही है, वो भी आज के इस विशिष्ट मंगलवार से कुछ उपाय करके इस समस्या से निजात पा सकते हैं। जैसे कि आज आप सुबह गुड़ के तीन टुकड़े लेकर निकलिए घर से, एक टुकड़ा मंदिर में अर्पित करना है, किसी मंदिर में अर्पित कर सकते हैं, एक जमीन में दबाना है, जमीन ऐसी हो जो किसी के स्वामित्व में ना हो, यानी सड़क के किनारे दबा दीजिए या सरकारी जमीन हो, गोचर भूमि हो, और एक गौमाता को खिला दीजिए। इस तरीके से तीन टुकड़े लेके निकलना है और शिवालय में जाके मसूर की दाल और गुड़ शिवलिंग पर अर्पित करें और बंदरों को गुड़ चना खिलाएं। साथ ही प्रत्येक मंगलवार इस विशिष्ट मंत्र की चार माला का जाप आप करते रहिए तो मंगल आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं करेंगे। मंत्र ध्यान से समझिएगा, मंत्र इस प्रकार है, ओम धरणी गर्भ संभूतम विद्युत कांति संप्रभम कुमारम शक्तिहस्तम तम मंगलम प्रणमाम्यहम। मंत्र फिर से समझते हैं, ओम धरणी गर्भ संभूतम विद्युत कांति संप्रभम कुमारम शक्तिहस्तम तम मंगलम प्रणमाम्यहम। तो दर्शकों, ये थे आज के विशिष्ट उपाय जो आपकी बड़ी बड़ी समस्याओं का अंत करेंगे और आपको सफलता की ओर अग्रसर करेंगे। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारी दर्शक कल्पना जी की। ये जोधपुर से हैं। आठ फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे का इनका जन्म है, दोपहर बारह बज के पचास मिनट जोधपुर में जन्म हुआ। प्रश्न किया, विवाह योग कब है और वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा?
देखिए, वैवाहिक जीवन आपका बहुत अच्छा है, निर्दोष है, कहीं कोई समस्या नहीं है। और विवाह आपका अगले वर्ष यानी कि सन 2024 में अप्रैल से सितंबर के बीच में तय हो जाएगा बिना किसी भी समस्या के। आज की दूसरी जन्म पत्रिका हमारे पास आई है हमारी दर्शक प्रियंका जी की दिल्ली से। 3 अक्टूबर सन 2003 का इनका जन्म है, शाम पांच बज के पचपन मिनट का दिल्ली। प्रश्न किया है, विदेश जाने के योग कब से हैं? प्रियंका जी, आपका भाग्येश मंगल यानी भाग्य मालिक जो होते हैं आपकी जन्म पत्रिका के, वो मंगल होते हैं, वो द्वादश भाव में यानी कि विदेश के भाव में और लग्नेश की यानी आपके शरीर के मालिक की, आपकी जीवन, आपके व्यक्तित्व के मालिक की सीधी दृष्टि इसी भाव पर है जो विदेश से सीधे सीधे संबंधित है। ऐसे में आप सफलतापूर्वक अपनी मनोकामना अवश्य पूरी करेंगे, इसमें कोई भी संदेह नहीं है। आपके विदेश जाने के जो योग हैं वो अगले वर्ष जनवरी से अप्रैल के मध्य हैं और यदि ये योग किसी कारण से टल गए या आपने टाल दिया तो फिर जून से अगस्त 2025 में योग बनेंगे। उत्तम फल प्राप्ति के लिए आप गुरु और मंगल के साथ साथ गुना जाप करवा लीजिए और शनिवार के दिन दोपहर डेढ़ से ढाई बजे के बीच में नीम, पीपल, बरगद ये तीन वृक्ष किसी मंदिर के आसपास अवश्य लगा दीजिए। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए उपायों को सही विधि सटीक समय पर करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो सत्संग हमने किया, ज्ञान चर्चा हमने की, उसे अपने जीवन में उतारेंगे और अपने जीवन को सुखी, समृद्ध, भगवतमय और आदर्श जीवन में परिवर्तित करेंगे। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।
नमस्कार, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम Bhagyam में और Bhagyam के इस विशेष सेगमेंट में, जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है और हम ऐसा क्या करें और किन बातों को करना अवॉइड करें जिससे आज के दिन को हम और भी बेहतरीन बना सकते हैं। और इसके लिए हम 1 से लेकर 9 मूलांक तक की रीडिंग करते हैं। कौन सी रीडिंग आपके लिए रहने वाली है? अगर आपने हमारे प्रोग्राम को नया ज्वाइन किया है तो एक छोटा सा उदाहरण देके समझाना चाहूंगी कि अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 17 यानी कि 17, तो 1 और 7 को जब आप जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर 8, तो 8 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 27 जून 2023। आज की तारीख को जब हम जोड़ते हैं 27 यानी 2 और 7 को, तो नंबर आता है 9। तो आज के दिन का जो मूलांक है वो है नंबर 9, जिसे कि मंगल का अंक भी कहा जाता है। और आज के दिन की जो ऊर्जाएं होती हैं ना, बड़ी ही पावरफुल ऊर्जाएं होती हैं, क्योंकि 9 नंबर को बड़ा ही पवित्र नंबर, बहुत ही ऑस्पिशियस नंबर माना गया है न्यूमरोलॉजी में। 9 नंबर, आप ये देखिए कि प्लैनेट हमारे 9 होते हैं, 9 देवियां होती हैं, किस प्रकार से 9 नंबर को सेक्रेड नंबर माना जाता है।
आपको पता है दोस्तों, नंबर नाइन जो होते हैं वो इतने पावरफुल, जो जो जातक नंबर नौ जिनका जो है कॉम्बिनेशन आता है बर्थडे का, तो नौ नंबर के जो जातक होते हैं उनकी नॉलेज भी बहुत अच्छी होती है। नॉलेज सीख करने की उनकी रिक्वायरमेंट बहुत होती है। हमेशा कुछ जानना और सीखना चाहते हैं और जानने और सीखने की जो चाहत होती है कहीं ना कहीं कभी-कभी उन्हें संसार से भी जो है ना विरक्त थोड़ा सा कर देती है, क्योंकि एनर्जीज बहुत हाई होती हैं। तो आइए दोस्तों अपने कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और आज मैं आपसे एक बहुत महत्वपूर्ण बात बताने जा रही हूँ। आपको बताने जा रही हूँ हमारे शरीर की तीन मुख्य नाड़ियों के बारे में। हमारे शरीर की तीन मुख्य नाड़ियां होती हैं और ये नाड़ियां किस प्रकार से काम करती हैं ये भी मैं आपको अपने कार्यक्रम में बताने वाली हूं। तो सबसे पहली नाड़ी होती है एड़ा, जो कि हमारे लेफ्ट भाग में होती है। दूसरी होती है पिंगला, जो कि हमारे राइट पार्ट में होती है, और इन दोनों के बीच में बिल्कुल होती है वो होती है सुषुम्ना। तो हमारे जो प्राण हैं, आप नोट कीजिएगा, जब भी आप श्वास लेते हैं अपनी उंगली को इस तरह से अपने नाक के नीचे रखिएगा और श्वास लीजिएगा, छोड़िएगा। आप ध्यान करेंगे, नोटिस करेंगे कि या तो आपका एक नॉस्ट्रल, कोई भी एक नॉस्ट्रल जो है वो वर्क कर रहा होगा, कोई भी एक जो नॉस्ट्रल से आपको श्वास आ जा रही होगी। तो अगर लेफ्ट से यानी कि एड़ा से अगर आपको श्वास आती है तो आपकी चंद्र नाड़ी एक्टिवेट है, अगर आपकी राइट से आती है तो आपकी सूर्य नाड़ी एक्टिवेट है। और अगर हमें ध्यान करना है, अपने आप को बहुत उच्च स्थान पर रखना है, शांति प्राप्त करनी है, तो हमें क्या करना होता है, हमें दोनों नाड़ियों का समागम जो है वो करना होता है। इसके लिए नाड़ी शोधन और नाड़ी को जागृत करने के ऐसे बहुत सारे यौगिक मेथड्स हैं, तो मैं आपको अपने आने वाले एपिसोड में बताऊंगी, क्योंकि एक एपिसोड में सब कुछ लेना बहुत बड़ी बात हो जाती है, इतना समय कार्यक्रम का नहीं होता है। आइए दोस्तों, तो आज के कार्यक्रम को हम अपना आगे बढ़ाते हैं और जानते हैं कि 27 जून 2023 के लिए मां भगवती हमें आज क्या गाइड कर रही हैं, क्योंकि आज का दिन नौ है ना, नंबर नाइन, इसीलिए मैंने आज जो है देवी माँ के कार्ड्स लिए हैं और जानते हैं माँ भगवती से कि मूलांक एक के लिए हमें क्या गाइड किया जा रहा है। और माँ भगवती हमें बता रही हैं सेक्रेड स्पेस, मूलांक एक को कहा जा रहा है कि आज के दिन की आपकी एनर्जीज नो डाउट बहुत अच्छी रहने वाली हैं, लेकिन कहते हैं ना power comes with great responsibility. तो आज के दिन आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन बहुत ज्यादा दौड़ भाग नहीं करनी है, आज के दिन किसी नए काम में हाथ नहीं डालना है, बल्कि आज के दिन अपने आप को पूरी तरह से आपको शांत रखना है, मैच्योरिटी से काम लें। आज के दिन आपकी धर्म कर्म में आस्था बढ़ने वाली है, हो सकता है किसी धार्मिक यात्रा पर भी आप अपने परिवार के साथ जाएं। कुल मिला के स्पिरिचुअली आज आपकी ग्रोथ दिखाई दे रही है और डिवाइन आपको यही गाइड कर रहे हैं कि किसी से भी आपको आज दुर्व्यवहार नहीं करना है या जबरदस्ती की लड़ाई में नहीं उलझना है। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 27 जून 2023 के लिए। और मूलांक दो के लिए हमसे कहा जा रहा है, फर्टिलिटी का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि समय आपके फेवर का चल रहा है, ऐसे में जिस भी कार्य में आप हाथ डालेंगे अवश्य ही आपका कार्य जो है पूर्ण होगा। अगर मैं विशेष तौर पर बात करूं उन लोगों की जिनका कि कार्य जो है भूमि से संबंधित है, या जो कुंडली में जो अर्थ एलिमेंट हैं, जो बहुत ज़्यादा प्रकृति के नज़दीक हैं, या फिर अगर आपका बीजों का काम है या आप कृषि भाई हैं, तो आपका दिन जो है आज का बहुत अच्छा गुजरने वाला है। जो भी किसी कार्य में अगर आप ऐसा हाथ डालते हैं, कोई नया कार्य आरंभ करते हैं, किसी के साथ साझेदारी में काम शुरू करते हैं, तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद आज का दिन रहने वाला है। और विशेष जो है आज पुष्य नक्षत्र भी है, तो कहीं ना कहीं जो भी नए कार्य में आप आज हाथ डालेंगे उससे आपको लंबी दीर्घकालीन सफलता अवश्य ही प्राप्त होगी। बहुत दिनों बाद ऐसा योग आज है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें मां भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 27 जून 2023 के लिए। और मूलांक तीन के लिए हमसे कहा जा रहा है अनडाइंग लव। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको शांत रहने की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा लोगों से आपको उलझना नहीं है आज के दिन, क्योंकि आज जो भी कोई आपके समक्ष व्यक्ति व्यवहार करेगा वो अपनी परिस्थिति और अपने किसी भी प्रकार के दुख तकलीफ के माध्यम से ही आपसे बात करेगा। तो आपको परमात्मा चाहते हैं ये बताना कि आप उसकी उस परिस्थिति को समझने का प्रयास करें, ना कि अपनी तरफ से उसे आप जज करें। कोई भी व्यक्ति आज आप गलती करता है आपके समक्ष, तो आज आप उसे अवश्य ही माफ कर दें, उस व्यक्ति के लिए ना केवल खुद के लिए। और आपको प्रेम और करुणा का भाव अपने हृदय में रखना है। जितना स्ट्रांगली लव और कंपैशन के साथ आप अपने आज के दिन को बिताएंगे, देखिए दो चीजें होती हैं, एक होता है मदर एनर्जी, एक होता है फादर एनर्जी। फादर एनर्जी में थोड़ा सा जो मेल एनर्जी होती है वो ईगो एनर्जी आती है, एंगर की एनर्जी आती है, लेकिन जहां मदर एनर्जी की बात करते हैं लव और कंपैशन आता है। तो डिवाइन चाहते हैं कि आज के दिन आप मदर एनर्जी को फॉलो करें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें मां भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 27 जून 2023 के लिए। और मूलांक चार के लिए हमें कहा जा रहा है इंडिपेंडेंट का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको कोई भी कार्य पार्टनरशिप में नहीं करना है, या ऑलरेडी अगर आप पार्टनरशिप में काम कर रहे हैं तो बहुत ज्यादा आज के दिन आपको अपने पार्टनर पर आश्रित नहीं होना है अपने कार्यों को पूरा कराने के लिए। जो भी कुछ काम आप करें वो खुद से करें। अब हम बात करते हैं आपकी पर्सनल लाइफ की भी, क्योंकि अभी प्रोफेशनल लाइफ की बात की है।
पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ दोनों में बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस आपको नहीं रखनी है। किसी प्रकार का कार्य दूसरों पर आश्रित रह के नहीं करना है। खुद से कर सकते हो तो ही हाथ में लें, अन्यथा बिल्कुल भी ना लें, नहीं तो नुकसान हो सकता है, जग हसाई हो सकती है। जितना कमिटमेंट करें उसे पूरा अवश्य करें, दूसरों के दम पर नहीं बल्कि खुद के टैलेंट के दम पर। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमें मां भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं आज 27 जून 2023 के लिए। और मूलांक पांच के लिए हमें कहा जा रहा है ब्राइट फ्यूचर मां लक्ष्मी का कार्ड है। आज तो मां लक्ष्मी आप पर मेहरबान है। कहा जा रहा है कि आज के दिन वित्तीय संबंधी मामलों में आपको सफलता अवश्य ही मिलेगी। अगर किसी प्रकार का अटका हुआ जो धन है तो वो भी आपका जो है क्लियर हो जाएगा। कार्य करने के खास तौर पर आय के जो स्रोत हैं वो आपके बढ़ने वाले हैं। तो कुल मिला के आज का दिन अच्छा है। आपको क्या करना है कि आपको किसी भी स्त्री का अपमान नहीं करना है, इस बात का विशेष ध्यान रहे। और वो स्त्री ना केवल आपकी घर की नहीं होनी चाहिए, पूरी दुनिया में कभी भी किसी भी स्त्री का अपमान ना करें। ऐसा करने से लक्ष्मी रुष्ट होती हैं। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमें मां भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 27 जून 2023 के लिए। और मूलांक छह के लिए हमें कहा जा रहा है हाथौर का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि बिल्कुल भी आज अपनी ईगो आड़े मत आने दीजिएगा, क्योंकि आज का दिन इतना अच्छा है कि बहुत कुछ अच्छा आप प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन आपका ईगो जो है या आपका गुस्सा जो है वो अपनी है ना हट में रहना आज आपको बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपने ऐसा किया तो फिर नुकसान जो लगेगा वो आप जानिएगा, अपनी अच्छी अपॉर्चुनिटी खो देंगे। जितना हो सके विनम्र रहें, जितना हो सके स्वीकार के भाव में रहें। आज बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको प्राप्त हो सकती है, आपके व्यापार के लिए भी, आपकी नौकरी के लिए भी, आपकी पदोन्नति के लिए भी और आय के लिए भी। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमें मां भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 27 जून 2023 के लिए। और मूलांक सात के लिए हमें कहा जा रहा है कंपैशन का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि समय की अनुकूलता के साथ ही आपको व्यवहार करना है। अपने भीतर परिवर्तन लाने में कोई बुराई नहीं है। आज के दिन ना बहुत ज़्यादा सिद्धांतवादी ना बने, बहुत ज़्यादा लोगों को जज ना करें, क्योंकि कोई भी व्यक्ति जो कार्य कर रहा है वो अपनी बुद्धि, अपनी परिस्थिति के अनुरूप ही कर रहा है। ज़रूरी नहीं कि आप जो सोचते हो वही दूसरा व्यक्ति भी सोच रहा हो। अगर आपको अपनी कोई बात कहनी है या आपको कुछ बुरा लग रहा है तो अपनी वाणी को बड़े ही नियंत्रण में रख के प्रेम करुणा के साथ आप अपनी बात रख सकते हैं। अपने कम्युनिकेशन को क्लियर रखना बहुत ज़रूरी है, लेकिन वाणी पर नियंत्रण के साथ। तो आज आपको क्लियर कहा जा रहा है कि किसी भी नए कार्य में एक तो हाथ ना डालें बिना सोचे समझें। कहीं पर भी पैसे का लेन देन बिना सोचे समझे नहीं करना है, ना तो उधार देना है, और कोशिश कीजिए कि उधार भी ना लेना पड़े। थोड़ा सा ना चापलूसों से और थोड़े धूर्त लोगों से सावधान रहने की जरूरत है। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 27 जून 2023 के लिए। और मूलांक आठ के लिए हमें कहा जा रहा है ब्लॉसमिंग का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है जो भी कुछ कार्य आपने आरंभ किया है या किसी प्रकार की नेगेटिव विकट परिस्थिति में आप रहे हैं तो आप निश्चिंत हो जाइए, चिंता मत कीजिए, आपकी परिस्थितियां धीरे-धीरे सुधार पर हैं, लेकिन हड़बड़ी नहीं करनी है। अभी तो शुरुआत हुई है चीज़ों को बेहतर होने की। अगर आपने हड़बड़ी की तो आपका अपना नुकसान है, लेकिन अगर आपने पूरे धैर्य के साथ अपना कार्य किया तो अवश्य ही सफलता आपको प्राप्त होने वाली है। इस बात पे यकीन कीजिए। बहुत बड़े-बड़े ड्रीम्स ना रखिए, बहुत बड़ी-बड़ी चीज़ों को पूरा करने के नहीं, छोटी-छोटी चीज़ों पे आपको ग्रोथ मिले, छोटी-छोटी चीज़ों पर आपको फाइनेंशियल आपको लाभ मिले, इस विषय पे कार्य करना है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक नौ के लिए हमें परमात्मा हमारी माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 27 जून 2023 के लिए। और मूलांक नौ के लिए हमें कहा जा रहा है इंडिपेंडेंट का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है यदि आपको सफलता प्राप्त करनी है तो दूसरों पर आश्रित रहना बंद कर दीजिए। जो भी कोई कार्य करें उसे खुद से कीजिए, अपने दम पे कीजिए। दूसरों के भरोसे चलेंगे तो सक्सेस नहीं मिलेगी। खुद के भरोसे काम करें और खुद के टैलेंट पर यकीन करें। डिवाइन जब ये कार्ड आता है, जब भी कार्ड रिप्रेजेंट करता है तो आपको क्लियर कहा जाता है कि अपना कॉन्फिडेंस बनाए रखें। ऐसा नहीं है कि आप वर्थ नहीं करते या आप नहीं कर सकते काम, आपके अंदर वो टैलेंट है जिससे कि आप अपने ड्रीम को प्राप्त कर सकते हैं, बशर्ते दूसरों पर आश्रित नहीं रहना है। आपका दिन शुभ हो। दोस्तों ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। आप सभी का इतना प्यार और स्नेह जो हमारे कार्यक्रम को मिलता है, पूरी टीम हमारा उसके लिए आपका धन्यवाद देती है। आपके भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।